सबको नमस्कार जैसा हम देख रहे हैं देश भर में करोना का बहुत जबरदस्त कहर चाया हुआ है और इस करोना काल में जो सबको लग रहा है कि समाधान इसका एक ही है वो है वैक्सिन दिल्ली सरकार ने निर्मे लिया है कि 18 साल से उपर की उम्र के लोगों को फी वैक्सिन दी जाएगी हम कोशिश करेंगे कि इसको जल्द से जल्द और बड़े स्तर के ऊपर कैसे लोगों को वैक्सिन किया जाए इसका पूरा प्लान तयार किया जा रहा है आज सुबह हम लोगों ने दिल्ली में एक करोड़ 34 लाख वैक्सीन खरीदने की मंजूरी दिये हम कोशिश करेंगे कि ये जल्द से जल्द वैक्सीन खरीदी जाए और लोगों को लगाई जाए इस महामारी में वैक्सीन एक समाधान निकल के आ रहा है वैक्सीन जिन लोगों को लगी है उनका एक तरफ करोना नहीं होता या जिनको होता है उन लोगों को माइल्ड होता है उन में से अधिकतर लोगों को अस्पताल की जरूरत नहीं होती और अगर अस्पताल की जरूरत तो करोना एक ordinary बीमारी की तरह हो जाएगी तो अगर हो भी होगी भी तो ठीक हो जाएगी इंग्लेंड में यूनाइटिड किंग्डम में अभी कुछ महीने पहले तक करोना का इतनी ही जबरदस्त कहर था जैसे भारत के अंदर है और वहां उन्होंने वैक्सिन बहुत बड़े इस तरके उपर अपने लोगों को लगाई तो करोना के अंदर उस लहर के कम होने का खतम होने का एक बहुत बड़ा कारण एक्सपाइब कामी एक्सपाइब को मानते हैं कि की जिस इंटेफिटी के साथ honeymoon के साथ coronavirus लगायगी स्वाइब इंगलिंड में उसका corona की लहर को खतम करने में बड़ा योगडान रहा वैक्षिन के एक निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को चार सो रुपए में देंगे दूसरे निर्माता ने कहा है कि वो राज्य सरकारों को छे सो रुपए में देंगे और केंद्र सरकार को दोनों डेड़ सो डेड़ सो रुपए में जब वो केंद्र सरकार को दे रहे हैं तो उसमें भी उनको फाइदा हो रहा है तो अगर डेर सो रुपए में भी उनको फाइदा है उसमें नुक्सान नहीं है तो चार सो रुपए में और छे सो रुपए में तो बहुत जादा फाइदा है यह समय ऐसा है जो की इ प्राइसे के उपर कैप लगाए, अलग-अलग राज्य सरकारों ने हॉस्पिटल्स के प्राइसे के उपर कैप लगाए, कि अस्पताल जो हैं इस से ज्यादा नहीं ले सकते, दाम इस चीज के इस चीज के इतने लेंगे, इस चीज के इतने लेंगे, ऐसे समय में जब सारा दे पड़ी पड़ी है प्रॉफिट कमाने के लिए ये टाइम करोना जब महामारी इतने बड़े स्थर पे फैली हुई है लोगों से ये प्रॉफिट कमाने का टाइम नहीं है मैं किंदर सरकार से भी अपील करता हूँ कि अगर ज़रूर पड़े तो इसकी कैपिंग की जाए और इस प्राइस को कम किया जाए एक बात की 18 साल से उपर की उम्र पे अभी लगाया जा रहा है लेकिन इस महामारी के दौरान हमने देखा कि हमारे 18 साल से कम उम्र के जवान और बच्चे भी इसमें बहुत ज़्यादा संक्रमित हो रहे हैं उनमें से कुछ लोगों की मौत भी हुई है तो उनके लिए भी अब हम सोचने का टाइम आ गया है अगर यही वैक्सिन उनको भी लगाई जा सकती है उनके लिए भी सेफ और एफेक्टिव हैं तो यही वैक्सिन लगाई जाए और अगर यह वैक्सिन उनको नहीं लगाई जा सकती दूसरी वैक्सिन की ज़रूर थै तो अब ही मैं राधा स्वामी सत्संग ब्यास के वहाँ पे जो एक सेंटर बनाया गया है, उसका मुआइना करके आ रहा हूँ आज सुबह सुबह, दस बजे वो मरीजों के लिए खोल दिया गया है, लगबग 500 बेड्स शुरू किये जा रहे हैं, आज 1500 बेड्स हैं, अब लेक दो दो दिन में 500 बेड्स हो जाएंगे, उसके दो-चार दिन के अंदर इसको 2000 बेड्स तक और फिर 5000 बेड्स तक ले जाए जाएगा, इसके साथ साथ वहीं पे 200 बेड्स का ICU भी तयार कर रहे हैं, राधा स्वामी सत्संग नहीं, और तो मैं उमीद करता हूँ किसे जनता को काफ झाल